2019 में आप अपने एक बड़े मार्जिन से लोकसभा का चुनाव जीती, वजह क्या थी, मोदी जी या आप खुद?
देखिए, ऐसा है कि ये कलेक्टिव होता है सबका। आ, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सबकी पसंद हैं, सब उनको एक नेता के तौर पर पसंद करते हैं और उनको एक एडमिनिस्ट्रेशन, जो उनका एडमिनिस्ट्रेटर, जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो, वो उनके तौर पर भी उनको पसंद करते हैं। उनका काम जो गुजरात में उन्होंने किया उनको भी सबने पसंद किया। इसके साथ साथ जो पार्टी जो है, पार्टी किस तरह से उसका, उसकी विचारधारा क्या है, उससे भी बहुत लोग जो है प्रभावित होकर वोट करते हैं। इसके साथ साथ जो कैंडिडेट है उसको भी नेचुरली ये देखा जाता है भी कैंडिडेट जो है वो कल बनने के बाद जो है वो क्या आपके लिए कुछ कर पाएगा, सक्षम है कि नहीं है, उसकी ईमानदारी कितनी है, उसकी मेहनत कितनी है, तो वो आपसे कितना जुड़ा हुआ है। तो ये सब फैक्टर्स जो हैं ये सब काम करते हैं और नेचुरली कि जब इन सब फैक्टर्स के साथ साथ लोगों का आशीर्वाद बरसता है आपके ऊपर, तभी आप इतने मार्जिन से जीत पाते हो।
2019 में तो जीत गए, लेकिन अब 24 में ये कहा जा रहा है कि एक सर्वे किया गया और उस सर्वे में ये पाया गया है कि 100 जो सबसे कमजोर सांसद वाली सीटें हैं उसमें से एक सिरसा भी है।
नहीं, ये तो जो है मीडिया वालों की ही, मैं कहूँगी कि उनके ही दिमाग की उपज है ये। सिरसा लोकसभा बिल्कुल कहीं से भी कोई कमज़ोर नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि सिरसा ज़िले के अंदर जो है कि 2014 में भी हमारी पांच विधानसभाएं हैं, वो हम पांच में से एक भी विधानसभा नहीं जीत पाए थे। 2019 में भी जो है पांच विधानसभाओं में से
क्या रीजन है? 2019 में अप्रैल में चुनाव, चुनाव होता है, आप इतने भारी मतों से जीत कर आप संसद में पहुंचती हैं, लेकिन 2019 अक्टूबर में ही चुनाव होता है हरियाणा में, हरियाणा विधानसभा का, तो वहां पर सिरसा में इतनी बुरी स्थिति क्यों?
जी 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 तो उसी को ही देखने के लिए ही जो है आ, इसको इस लोकसभा का चुनाव किया गया कि वहाँ पर लोकसभा का चुनाव इतने मार्जिन से जीतने के बावजूद भी जो है वो सिरसा जिले के अंदर पांच की पांच विधानसभाएं जो है वो भारतीय जनता पार्टी नहीं जीत पाई। तो उसका कारण क्या है, उसकी सारी समीक्षा करने के लिए ही इसको जो है स्पेशल मैं कहना चाहूँगी कि भाई कैटेगरी में रखा है कि यहाँ पर हम आगे आने वाले समय में लोकसभा के साथ साथ पांच की पांच विधानसभा भी जीत सकें, बल्कि टोटल नौ विधानसभा आती हैं, नौ में से केवल हमारे पास दो ही विधानसभा थी, तो हम नौ की नौ विधानसभा हम जीत सकें यहाँ से, ये हमारी कोशिश है।
दो ही तो हैं आपके पास,
इसी को ध्यान में रखते हुए जो है
तो क्या जीत पाएंगे नौ विधानसभाएं? कभी कभी हुआ तो नहीं है, कैसे हो पाएगा?
नहीं, ऐसी बात नहीं, देखिए ऐसी बात नहीं है कि कोशिश करनी चाहिए हमें, मेहनत करनी चाहिए हमें, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।